दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें, स्टॉक ने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दे दिया कुछ ही दिनों में, लेकिन कल स्टॉक ने ऊपर के लेवल से वापस प्रॉफिट बुकिंग से जो क्लोजिंग है वो लगभग फ्लैट दी है। इंट्राडे में 48 का हमने हाई देखा, लेकिन जो क्लोजिंग है वो 45 से नीचे। तो क्या स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग आने वाली है? स्टॉक क्या फिर नीचे आएगा? क्या करना चाहिए इस समय? क्या अभी वेट करें या फिर इसमें से प्रॉफिट बुक करके निकल जाए? वैसे अगर आप देखें तो स्टॉक ने काफ़ी कम समय बहुत अच्छा रिटर्न भी दिया है और आप ये समझ ही सकते हो कि स्टॉक जब बिल्कुल नहीं दौड़ा तब भी मैंने कहा था कि इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। फंडामेंटली कंपनी बहुत मजबूत है और ये स्टॉक दौड़ेगा ज़रूर, और बिल्कुल वही हुआ। समय ज़रूर लगा क्योंकि आपको ये पता ही होगा जब आईपीओ आया तब भी इसकी लिस्टिंग डिस्काउंट में हुई थी और साल भर तक स्टॉक आपको 25 से नीचे ही मिला। लेकिन अब आप देखते हो कि स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया है और रेलवे के स्टॉक ऐसे ही दौड़ते हैं, जब दौड़ने लगते तो लगातार दौड़ते, चाहे आप irctc को देख सकते हो या फिर आरवीएनएल को देख सकते हो। अब इसका नंबर लग चुका है तो दौड़ेगा तो ज़रूर, लेकिन एक तरफा कोई स्टॉक नहीं दौड़ता है। एक बार दौड़ने के बाद प्रॉफिट बुकिंग तो आती है और यही आज देख सकते हैं कि हमें लग रहा है कि प्रॉफिट बुकिंग और आ सकती है। तो आगे क्या करना चाहिए जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और कुछ बड़ी अपडेट है जिनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। irfc जो अपने सेक्टर की एक तरह से मोनोपोली बिजनेस करने वाली कंपनी है, सिर्फ 37 एम्प्लॉइज कंपनी को रन करते हैं और आप ये समझ सकते हो इसका खर्च बहुत कम है, इसका जीरो एनपीए है और इसी का ये सारा प्लस पॉइंट है। तो क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम फ्राइडे के कारोबार की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 46.80 पर हुई। शुरुआत पॉजिटिव हुई क्योंकि क्लोजिंग थी गुरुवार की 44.70 की। अब 44.50 का दिन में लो बनाए, लेकिन जो हाई है वो 48.30 का है, यानी स्टॉक ने बहुत ज़बरदस्त दौड़ लगाई और लगातार दौड़ा भी है। लेकिन बाद में प्रॉफिट बुकिंग हावी हो गई और क्लोजिंग आप देखो कि 44.95 पर यहाँ पे 0.56% की मामूली सी तेज़ी देखने को मिली। तो बाजार में पॉजिटिव माहौल था, लेकिन irfc जो लगातार दौड़ रहा था उसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गई है। आप ये देख ही सकते हो 31 जुलाई को स्टॉक 38.20 के आसपास था, 9% की बम्पर तेज़ी हमने देखी है उस दिन। अगर बात करें 1 अगस्त की तो सीधा स्टॉक 40.50 पर पहुंच गया, 6% की ज़बरदस्त तेज़ी के साथ में। 2 अगस्त को यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई, 39.70 के आसपास स्टॉक आ गया 2% की प्रॉफिट बुकिंग के साथ में। तो ये तो आप देख ही सकते हो कि इससे पहले लगभग स्टॉक ने बहुत ही ज़बरदस्त करीब 15 से 20% की तेज़ी बताई थी, तो प्रॉफिट बुकिंग आनी थी, तो आप देखिए 2 अगस्त को प्रॉफिट बुकिंग आई। फिर स्टॉक ने दौड़ना शुरू किया तो 3 अगस्त को 44.70 पर चला गया, 12.60% की बम्पर तेज़ी के साथ, यानी एक बहुत ही भारी तेज़ी देखी हमने।
और 4 अगस्त को आप देखें तो स्टॉक 45.05 के आसपास क्लोजिंग थी, 0.8% की तेजी के साथ। तो प्रॉफिट बुकिंग के बाद स्टॉक फिर वापस ज़बरदस्त दौड़ा, करीब यहाँ पे हमें 20% की तेजी देखने को मिल रही है। ऐसे में प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी ही आएगी। इसकी परफॉर्मेंस आप देखो, पिछले दो साल में आईपीओ आने के बाद इसने 91% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, लेकिन वन ईयर के हिसाब से इसका 112% का पॉजिटिव रिटर्न है। सिक्स मंथ के हिसाब से इसने 44% की तेजी बताई है और थ्री मंथ की बात करें तो 31% की तेजी है और वन मंथ के हिसाब से स्टॉक 36% दौड़ा है और वन वीक के हिसाब से स्टॉक की 28% की ज़बरदस्त तेजी है और वन डे के हिसाब से लगभग वन परसेंट के आसपास की तेजी है। कुल मिला के इसका रिटर्न बहुत बेहतर रहा है। अब फंडामेंटली कंपनी बहुत मजबूत, आप देख सकते हो इसका मार्केट कैप 58,847 को अभी तक पहुंच गया है और करंट प्राइस की 45 के आसपास है। लो अगर आप देखें तो इसका ट्वेंटी रुपीज़ का और हाई 48 का है, यानी निचले लेवल से पैसे ऑलरेडी डबल हो चुके हैं। स्टॉक का पी 9.29 है। इसके अलावा इसकी बुक वैल्यू 34.80 के आसपास है। तो अब बुक वैल्यू से तो स्टॉक ऊपर निकल चली थोड़ा आ चुका है, लेकिन अभी भी स्टॉक बहुत मजबूत लग रहा है, इस लेवल पे खरीदारी तो बनती है। अब डिविडेंड देखें तो इसने three point one one percent का दिया, जो बहुत ही शानदार है और सारे पीएसयू स्टॉक बहुत अच्छा डिविडेंड देती है। अब इसका आरओसी देखें तो 5.32% के आसपास है और आरओई इसका 14.70% के आसपास है। आप इसकी फेस वैल्यू देख सकते हो दस रुपये के आसपास है। तो फंडामेंटल इसके बहुत अच्छे हैं। अब ये देखिए कंपनी 3.1% का अच्छा डिविडेंड पे आउट कर रही है। पिछले पाँच साल का सी ए जी आर इसका 25.3% के आसपास है, जो काफ़ी अच्छा कह सकते हैं। और डिविडेंड पे आउट इसका 30.7% के आसपास का है, जो काफ़ी अच्छा कहा जा सकता है। अब irfc में जो तेजी बनी इसके पीछे सबसे जो बड़ी वजह है एफआई की तरफ से। एफआई इस समय ऐसे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जो अभी नहीं दौड़े हैं। तो जैसे कि आरवीएनएल अभी दौड़ चुका है, दूसरे और स्टॉक भी दौड़ चुके हैं, लेकिन irfc नहीं दौड़ा था। तो अब उन्होंने वहाँ पे खरीदारी करनी शुरू की है और एफआई की खरीदारी के दम पे स्टॉक ने दौड़ना भी शुरू कर दिया है। अब इस तेजी के पीछे जो सबसे बड़ा रीज़न बना, वेगन का टेंडर सरकार निकालने जा रही है करीब पच्चीस हज़ार करोड़ का, यानी 250 बिलियन रुपीज़ का, और करीब 60,000 वेगन यहाँ पे बनाए जाएंगे। जुलाई से सितंबर के बीच में इसके टेंडर निकाले जाएंगे। और ये जो टेंडर के लिए जो है कंपनियाँ यहाँ पे देखें तो आपको जो दिखाई देगी रेलटेल, आरवीएनएल, इन सबको जो फंड प्रोवाइड करने का काम करती है वो irfc ही करती है। तो चाहे किसी भी कंपनी को टेंडर लगे, जो फंड प्रोवाइड करेगी वो यहाँ पे irfc करेगी और इसी का सीधा फायदा इसको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है इस समय। अभी जो वैगन्स बनाए जाएंगे इसका जो काम होगा, जैसे कि ट्रांसपोर्टिंग होगा, जिसमें कोल डिपार्टमेंट के लिए, स्टील के लिए, सीमेंट के लिए, फूड ग्रेन्स के लिए, इन सब के लिए अलग-अलग वैगन्स बनाए जाएंगे। तो ये काफ़ी बड़ा एक टेंडर निकलने वाला है।
इस समय टोटल नेशन फ्रेट ट्रैफिक देखते तो थर्टी परसेंट है। अब सरकार चाहती है कि इसको 45 परसेंट तक पहुंचाना 2030 तक, यानी रेलवे के माध्यम से ही सारी की सारी आवाजाही हो, इसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाए, क्योंकि इससे रिवेन्यू अच्छा खासा जनरेट होता है सरकार का। और अब जो कंपनियाँ इसमें आप देखें तो ये जो भी कंपनी को ये टेंडर मिलेगा उसके लिए irfc को सीधा बेनिफिट मिल सकता है और इसी वजह से इसकी ऑर्डर बुक जो लगातार मजबूत बनी हुई है उसका फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और इससे पहले जो तेज़ी बननी शुरू हुई थी उसके पीछे वजह रही थी कि आर आई टी एस के साथ में इन्होंने एम ओ यू साइन किया है। ये दोनों मिलके अब म्यूचुअल प्रोजेक्ट ढूंढेंगे और आने वाले समय में और भी ज़्यादा फाइनेंस प्रोवाइड करेंगे। दोनों का जो बिजनेस है एक तरह से ये एक दूसरे का पूरक है और इसका फ़ायदा दोनों कंपनियों को मिलता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा देखें तो irfc ने मई महीने में ही करीब 50,000 करोड़ रुपीस की यहाँ पे फंड रेजिंग की यहाँ पे अनाउंसमेंट की है, उसकी अप्रूवल दी गई है बोर्ड की तरफ से। तो आने वाले समय डोमेस्टिक मार्केट से हो या फिर ऑफशोर मार्केट से हो फंड रेजिंग की जाएगी, क्योंकि बिजनेस लगातार बढ़ रहा है। रेलवे के लिए अनाउंसमेंट सरकार की तरफ से हो रही है, ऐसे में फंड की जरूरत पड़ेगी तो irfc फंड रेज करेगी, बॉन्ड्स के माध्यम से कर सकती है। इसके अलावा जो irfc का एक बड़ा फैसला हो रहा है, यहाँ पे देखो कि irfc के बोर्ड ने अप्रूवल दिया करीब 20 बी ओ ई आर रेक्स जो एन टी पी सी को सप्लाई किए जाएंगे फाइनेंस लीज के ऊपर, और इसका जो एस्टिमेट अमाउंट है वो 500 करोड़ के आसपास है। तो ये जो एम ओ आर साइन किया गया जिसमें देखो general purpose wagon investment scheme के तहत किया गया है। इसके अलावा देखें तो irfc ने यहाँ पे एक बड़ा अप्रूवल और दिया है जिसमें टर्म लोन दिया जाएगा हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर को। ये रेलवे लाइन बिछाई जाएगी देखिए तो जब पलवल से लेकर सोनीपत के बीच में, तो इसके लिए भी यहाँ पे देखें तो इनका जो तरफ से एक फंड प्रोवाइड किया जाएगा। तो काफ़ी बड़े इनके पास प्रोजेक्ट है और इस वजह से तेज़ी का दौर आगे भी जारी रहेगा। और आने वाले समय सरकार जिस तरह से कैपेक्स बढ़ा रही है उसका फ़ायदा तो इस सेक्टर को होगा ही होगा। और सबसे जो बड़ी बात है कि इनका जीरो एन पी ए, क्योंकि जो भी ये रेलवे को फंड प्रोवाइड करती है, उनको कर्ज देती है, उसकी गारंटी सरकार लेती है। ऊपर से किसी प्रकार का टैक्स इनको पे नहीं करना पड़ता है, सारे टैक्स से इनको राहत दी गई है और यही इनके लिए प्लस पॉइंट है। इसकी परफॉर्मेंस देखें टेन ईयर के हिसाब से देखें तो सिक्सटीन परसेंट जो सेल्स था पॉजिटिव था, फाइव ईयर के हिसाब से ट्वेंटी वन परसेंट पॉजिटिव था और थ्री ईयर के हिसाब से देखें तो सेल्स ट्वेंटी वन परसेंट पॉजिटिव है, लेकिन इस T T M eighteen percent positive है। थोड़ा सा स्लाइटली आपको कम होता दिखाई देगा, लेकिन ओवरऑल सेल्स अच्छा है कंपनी का। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करूँ टेन ईयर के हिसाब से ट्वेंटी एट परसेंट पॉजिटिव है, फाइव ईयर के हिसाब से ट्वेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिव है, थ्री ईयर के हिसाब से ट्वेंटी सिक्स परसेंट पॉजिटिव है, इस T T M four percent positive है। तो कुछ प्रॉफिट में कमी आई है, लेकिन अब देख सकते हो जिस तरह प्रोजेक्ट बढ़ने लगे है इसमें सुधार की संभावना बन रही है। पिछले एक साल का इसका स्टॉक की प्राइस यानी सी ए जी आर देखा तो वन हंड्रेड ट्वेल्व परसेंट पॉजिटिव है, तो बहुत ही बेहतर प्रदर्शन किया है। इसके रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो टेन ईयर के हिसाब से थर्टीन परसेंट पॉजिटिव है, फाइव ईयर के हिसाब से फोर्टीन परसेंट पॉजिटिव है, थ्री ईयर के हिसाब से देखें तो फिफ्टीन परसेंट पॉजिटिव है और लास्ट ईयर भी फिफ्टीन परसेंट पॉजिटिव है। ओवरऑल इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, फंडामेंटली कंपनी अच्छी है। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उनको तो निवेश कर ही लेना चाहिए, कम से कम पाँच से दस साल देंगे तो ये स्टॉक आपको मालामाल कर देगा, यानी आने वाले पाँच दस साल में ये स्टॉक फाइव हंड्रेड को टच करने की ताकत रखता है। लेकिन जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है उनको प्रॉफिट बुक कर लेनी चाहिए। काफ़ी लोग हैं जिन्होंने इसमें थर्टी फाइव के आसपास खरीदारी की हुई है या उससे भी नीचे है और उनको अगर अच्छी खासी प्राइस मिल रही है, उनको अगर तीस परसेंट चालीस परसेंट का रिटर्न मिला तो ऐसे में जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर उनको तो प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, भले उसके बाद स्टॉक आगे बढ़े, क्योंकि डायरेक्शन किसी को नहीं पता कि आगे क्या संभावना बनेगी। फिर गिरावट का दौर शुरू होगा, एक ही दिन में आप देख सकते हो कि तीन रुपये नीचे स्टॉक आ गया। इसलिए ज़रूरी है कि प्रॉफिट बुक कर ले, आपका टारगेट तो अचीव हो ही गया और स्टॉक ऊपर जाएगा तो फिर आप उसके बारे में निर्णय ले सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट बुक करते रहना चाहिए। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को डरना बिल्कुल नहीं है, स्टॉक अच्छा है, आने वाले इसमें आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बना। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.